हेलो स्टुटेंट यह आपका जो यह कोस्टन सामने में दिख रहा है इसे हम सॉल्ट कैसे करने के ध्यान को बख से आप सब देखते जाहिए एक फर्मुला हमको पता है 10 inverse A plus 10 inverse B is equal to the 10 inverse A plus B upon 1 minus AB तो यहां पर A का काम जो कर रहा है 2X और B का काम कौन कर रहा है 3X तो फर्मुला अपलाए करी कीजिए फर्स्ट यहां पर फर्मुला क्या बनेगा 10 inverse फर्मुला के अकॉर्टिंग 2X plus 3X upon 1 minus 2X multiply by 3X इस equal to the pi by 4 अब इस 10 inverse को उस साइड हम हम हैं टांसफर करेंगे तो क्या हो जाएगा तो यह 10 pi by 4 हो जाएगा और यह 2X plus 3X कितना हो जाएगा 5X upon 1 minus 6X square is equal to the 10 pi by 4 इसके बाद ध्यान से देखें तो यह 5X upon 1 minus 6X square 10 pi by 4 का value 1 होगा इसके बाद मैं यहां पर cross multiplication करूंगा तो 5X is equal to 1 minus 6X square अब ध्यान से देखें अब हम क्या करेंगे ध्यान से देखना अब यह आपका 1 minus 6X square को इस सड़ लाएए तो आपको क्या बनेगा यह 6X square plus 5X minus 1 is equal to 0 अब इसका factor करो तो क्या होगा यह 6X square plus 6X minus X minus 1 is equal to 0 अब यहां से 6X common लो तो X plus 1 यहां से minus 1 common लो तो X plus 1 is equal to 0 यहां से 6X minus 1 is equal to 0 इसके बाद case 1 and case 2 करते हैं तो देखें ध्यान से X plus 1 is equal to 0 और 6X minus 1 is equal to 0 तो यहां से X is equal to minus 1 और यहां से क्या मिला हमें X is equal to 1 by 6 तो देखो ध्यान से X is equal to minus 1 जो हम यहां पर LHS में put करेंगे तो हमें क्या होगा RHS satisfy नहीं करेगा तो हम यहां पर लिखेंगे here X is equal to minus 1 does not satisfy the equation यहां पर देखो हमें यहां से क्या दिख रहा है but X is equal to 1 by 6 यह क्या करेगा है satisfy the equation satisfy the equation हैंस इसका solution क्या हो जाएगा X is equal to 1 by 6 यह question 2021 के लिए MP vote 2021 के लिए very very important question है तो आप सब कोशिस करना इस question को ठीक है अच्छे तरी कैसे बना लेना है ठीक है